नमस्कार और आप देख रहे हैं Pal Pal. जेजेपी संस्थापक अजय सिंह चौटाला आज सिरसा पहुंचे, जहां उन्होंने मीडिया से बातचीत की और कहा कि लोकसभा चुनाव में जेजेपी ने युवा चेहरे उतारे हैं, क्योंकि युवा ही देश और प्रदेश में व्यवस्था परिवर्तन कर सकते हैं। वहीं उन्होंने जेजेपी और आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन के सवाल पर अजय सिंह चौटाला ने कहा कि इस पर या इससे पहले जींद में जेजेपी और आम आदमी पार्टी अपने गठबंधन की ताकत दिखा चुके हैं और अब फिर से गठबंधन प्रदेश में विजय हासिल करेगा। मीडिया के कांग्रेस के गठबंधन पर पूछे गए सवाल पर अजय सिंह चौटाला ने कहा कि कांग्रेस के विरोध में तो उनकी पार्टी का जन्म हुआ है, उनका तो कांग्रेस से 36 का आंकड़ा है, इसलिए गठबंधन का कोई सवाल नहीं उठता। Pal Pal सिरसा से अमर सिंह जानी की विशेष रिपोर्ट।
हमने हरियाणा प्रदेश के सबसे यूथ कैंडिडेट हैं जो 33 साल से कम उम्र के हैं, सारे के सारे। एक नई एनर्जी, नई ताकत, नए जोश के साथ प्रदेश की जनता को दी है। फैसला करना तो प्रजातंत्र में जनता का अधिकार है। अब वो क्या चाहते हैं, ये यूथ कंट्री है और यूथ कंट्री में अगर यूथ अपने यूथ को आगे बढ़ाएगा तभी काम चलेगा।
वो किस तरह अपनी बातों को आगे रखें।
व्यवस्था परिवर्तन तो जब ये यूथ जाएंगे वहां पे तभी होगी ना।
दुष्यंत एक बार फिर हिसार से है, चुनाव मैदान में उतारा है, कैसा रहेगा, किस तरह मुकाबला, किससे मानते हो आप मुकाबला?
जी, मुकाबला तो चुनाव में जितने भी कैंडिडेट चुनाव लड़ते हैं सब में होता है। अब वो किस पोजीशन पे रहते हैं बाकियों का तो भविष्य बताएगा। 23 तारीख को निर्णय होगा, फैसला तो जिस दिन ईवीएम खुलेगी, काउंट होंगे तभी पता लगता है।
आम आदमी पार्टी और आपकी पार्टी का जेजेपी का गठबंधन हुआ है, कितना कारगर साबित होगा ये लोगों को?
निश्चित तौर पे एक और एक मिलकर के ही 11 होते हैं, बहुत बड़ी ताकत होती है। और जींद के चुनाव में हमने इस बात को प्रूव किया है और अब प्रदेश की जनता प्रूव कर देगी।
तो 2-3 दिन पहले चर्चा चली।
अब तो सारी चीज क्लियर हो चुकी है, आप बात ही ना करो। कांग्रेस का हमारा तो 36 का आंकड़ा है, हम तो कांग्रेस के विरोध की पैदाइश है। जेजेपी के जिस दिन स्थापना हुई थी, हमने 12 घोषणाएं जींद की रैली में दुष्यंत चौटाला ने की थी। वही हमारा मैनिफेस्टो है, वही उसी को लेकर के चुनाव मैदान में जाएंगे।